Hello everyone, welcome to my YouTube channel Yash ki craftshala. आज हम लोग बनाएंगे heart wall hanging photo frame. Heart वाला फोटो फ्रेम बना रहे हैं तो मैंने लिया है रेड कलर का ऊन और ये लिया है कांटा वाला चम्मच। ऊन को छोटा सा काट कर कांटा वाले चम्मच के बीच में ऐसे फंसा लिया है और दूसरे ऊन को लेकर मैंने इसके ऊपर में राउंड एंड राउंड अस्सी बार किया है। अब इसको हमें अच्छे से टाई कर लेना है ताकि हमारा जो फोटो फ्रेम बनाने के लिए जो हार्ट बनाने वाले हैं वो बहुत अच्छे से बन जाए। ऐसे बनाना है। इसके किनारों को हमें अब कट कर लेना है कुछ इस तरह से। ऐसे हमें तीन बनाना है। ये एक तो बनने वाला है भाई, अब दूसरा और तीसरा भी देख लेते हैं। ये एक बन गया, दो और तीन। अब सुई धागा की सहायता से इसको हमें अच्छे से फिक्स कर लेना है। ये ऊपर दो हार्ट का जो कोना रहता है ना, वैसे कोना जैसे दोनों को एक साथ फिक्स करना है, सिल देना है। और नीचे वाले के लिए हमें एक और जो बनाए हैं फोक की सहायता से उसको नीचे में हमें सिलना है कुछ इस तरह से। इसमें मेन पार्ट क्या है पता है कि हमें ना इसको ना हार्ट का शेप देना है, वो मेन है। शेप आपको अच्छे से देना है। जो एक्स्ट्रा ऊन है उसको अच्छे से कट करना है।
चलो फिर इसको देते हैं हम लोग हार्ट का शेप। जो भी एक्स्ट्रा ऊन है उसको अपन को केयरफुली कट करना है। जैसे हम पॉम पॉम बनाते हैं तो पॉम पॉम में अपन राउंड शेप देते हैं तो उसका जो एक्स्ट्रा ऊन है उसको कट करते हैं, वैसे ही इसमें हार्ट का शेप देना है। जो भी एक्स्ट्रा ऊन है उसको हमें बारीकी से पूरा कट करना है, हार्ट का शेप देना है। अगर आपसे नहीं बन पा रहा है उसको हार्ट का शेप देते हुए तो आप एक paper में हार्ट ड्रॉ कर सकते हैं, उसको काट सकते हैं। उसके बाद इसको जो हम लोग ये बनाए रहे हैं उसके ऊपर में रख कर आप उसको हार्ट का शेप दे सकते हैं। ये मैंने टोटल एट जो woolen heart है वो बनाए हैं। अगर आपको ज़्यादा फ़ोटो हैंग करना है तो आप ज़्यादा बना सकते हैं। हार्ट को लटकाने के लिए मैंने ये लिया है डंडा। ये ऐसे तो अच्छा नहीं लग रहा है, चलो इसको स्वेटर पहना देते हैं। इसके लिए मैंने लिया है रेड कलर का ऊन। इसको इसमें डालकर इसको लपेटना है। ना हमको डंडा दिखाई नहीं देना चाहिए, ऊन से दो बार लपेटना है। एक बार मैं लेकर जा रही हूँ, फिर वापस रिटर्न इसको पूरा कवर करूँगी ताकि डंडे का कोई भी पोर्शन हमको दिखाई ना दे, कुछ इस तरह से। देखो अच्छा लग रहा है ना।
हमारा डंडा भी रेडी हो गया है, हार्ट भी रेडी हो गया है। अब हैंग करने के लिए हम बनाते हैं इसका डोरी। इसके लिए मैंने ऊन का दो धागा लिया है, उसको हथेली की सहायता से ऐसे बनाया है। दोनों एंड को मिला देते हैं। इसको सेट करने के बाद ऊपर वाले पोर्शन को नॉट बाँध देंगे। मैंने अलग अलग साइज़ का इसको बनाया है, कुछ छोटे कुछ बड़े, कुछ इस तरीके से। अब हार्ट को ले लेना है और सुई धागा और ये डोरी, इसको हमें सिलना है। अगर आपके पास ग्लू गन है तो आप उसका भी उपयोग कर सकते हैं इसको जोड़ने के लिए। मेरे पास नहीं है, इस कारण से मैं सुई धागे से सिल रही हूँ। मुझे ऐसा लगता है कि सुई धागा से सिलने से ज़्यादा सिक्योर रहता है। आपको क्या लगता है ज़रूर बताएँ। इसी तरीके से मैंने बाकियों को भी सिल लिया है। ये हमारे स्वेटर पहने हुए डंडा और ये रहा हमारा धागा। इसको ऐसे एंटी क्लॉकवाइज करेंगे तो इसमें स्पेस बनते जाता है। इसको ऐसे अंदर डंडे के अंदर डालते जाना है। सबसे पहले मैंने सबसे बड़े वाले को रखना है मिड में, उसके बाद मैंने उससे छोटा वाला, उसके बाद उससे छोटा वाला, ऐसे मैंने ऑर्गेनाइज़ किया है। जो सबसे लंबा वाला है इसमें आपको सिर्फ एक ही हार्ट दिख रहा है। मैंने बाद में इसमें एक और हार्ट लगाया है। जब लास्ट वीडियो के एंड में देखेंगे तो आपको दो हार्ट उसमें दिखाई देंगे मिड वाले में। ऐसे मैंने सातों सात अपन का जो धागा है वाला है वो है और उसमें टोटल आठ हार्ट रहेंगे। अगर आपको और एक्स्ट्रा डालना है तो आप बिल्कुल डाल सकते हैं। ये हमारा हार्ट वाला wall hanging photo frame बनकर रेडी था, लेकिन कुछ कमी लग रही थी तो मैंने सोचा क्यों ना इसमें लाइट ऐड कर दिया जाए। तो इसके लिए मेरे पास ऑलरेडी मैंने परचेज़ किया था फ़्लिपकार्ट से ऑनलाइन ये वाला फेरी लाइट। आपको बताइए आपको कौन सा साइट से पसंद है शॉपिंग करना। तो इसको मैंने जो फेरी लाइट है उसको जो डंडे का एंड है उसके साथ ऐसे लपेट दिया है। उसके बाद मैंने वो जो थ्रेड है, जो धागा है, जो रस्सी है, उसके साथ में जो जिसे हम लोग हार्ट को अटैच किए थे उसके साथ मैंने इसको लेकर गया है। उसके बाद वापस इसको रिवर्स लाया है। मैंने इसमें दो फेरी लाइट यूज़ किया है। अगर आप चाहें तो इसमें और भी ऐड कर सकते हैं। मैंने मिड वाला पोर्शन में छोड़ दिया है, जो सबसे लंबा वाला है हार्ट वाला जो डोरी, उसमें मैंने नहीं ऐड किया है जो लाइट है उसको। लाइट तो इसमें लगा लिया है। अब ऑन करके देखते हैं आखिर ये दिख कैसे रहा है। दूसरी साइड को भी ऑन कर लेते हैं। ठीक दिख रहा है। आपको कैसा लग रहा है ज़रूर कमेंट करें। अब इसमें हम लगाएंगे फ़ोटो। इसके लिए मैंने लिया है ये वुडन क्लिप जो मैंने ऑनलाइन परचेस नहीं किया है, लोकल मार्केट से परचेस किया है। मुझे पड़ा है एटी रुपीज़। और ये कुछ पिक्चर्स मैंने लिए हैं। तो मैंने इसको wall hanging में कुछ इस तरीके से पिन की सहायता से पिन अप कर दिया है। जो वुडन क्लिप है उसकी सहायता से दिखने में तो अच्छा लग रहा है।
आपको कैसा लग रहा है ज़रूर बताएं। इसको आप एज ए विज़न बोर्ड भी यूज़ कर सकते हैं, नोटिस बोर्ड के रूप में भी यूज़ कर सकते हैं। आपको अगर ये वाला craft पसंद आया हो तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को लाइक कीजिए एंड शेयर कीजिए और कमेंट्स करके ज़रूर बताइए कि अगला वीडियो आप किस टॉपिक के ऊपर देखना चाहेंगे। Thank you for watching this video.